हो गया स्टार्ट। नमस्कार दोस्तों, मैं सुजीत लाठर आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमने जो प्रीवियस एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं उनकी सीरीज स्टार्ट की हुई है, जिसमें हम SSC, HSSC, RAILWAY या कोई भी अदर एग्जाम में जो क्वेश्चन आए हैं वो टॉपिक वाइज डिस्कस कर रहे हैं और डेली हम 20 क्वेश्चंस की सीरीज आपके लिए लेकर आ रहे हैं। तो आज के सेशन की हम शुरुआत करते हैं और कुछ क्वेश्चन आज देखते हैं जो कि एग्जाम में आए हुए हैं। अगर आपको ये सेशन पसंद आए तो प्लीज इसको वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। साथ ही अगर आप में से किसी ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको क्वालिटी कंटेंट वाली वीडियोज हैं वो हम अपलोड करते रहते हैं और साथ ही बेल आइकन भी आप प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाली जो वीडियोज हैं उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो चलिए अब अधिक टाइम ना लेते हुए हम शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन की। तो आपके सामने स्क्रीन पर जो पहला क्वेश्चन है आप देख पा रहे होंगे, एक वर्ड आपको गिवन है, इसमें आपको क्या पूछा गया है, अक्षर युगम, पेयर मेकिंग का एक क्वेश्चन है, आप ध्यान से पढ़िए इसको। शब्द में ऐसे अक्षरों के युगम, युगम का मतलब होता है पेयर, जोड़े, ऐसे अक्षरों के युगम कितने हैं जिनमें से प्रत्येक के बीच शब्द में उतने ही अक्षर हैं। मतलब आपको इस वर्ड में ऐसे क्या देखने हैं, अक्षर देखने हैं कि इनके बीच शब्द में कितने अक्षर ऐसे हैं जिनके बीच छोड़े गए अक्षरों की संख्या दोनों दिशाओं में, लेफ्ट साइड में भी और राइट साइड में भी, उतनी ही है जितनी की अंग्रेजी वर्णमाला में उनके बीच होती है। आगे और पीछे दोनों साइड की बात कर रहे हैं। तो ऐसे आपको पेयर इसमें बताने हैं। मैं आपको एक बार एग्जांपल से बता देता हूं कि हमें पेयर चेक कैसे करने होते हैं। तो अगर मान लीजिए यहां पर मैं आपके सामने वर्ड लिखता हूं, वर्ड की जगह मैंने फोर लेटर लिख दिए कंटिन्यू, ए बी सी और डी। तो देखिए बच्चे इसको ध्यान से, हम ए से स्टार्ट करें तो ए का जो रियल नेम है वो रियल नेम ही बोला जाएगा बच्चे, और उसके आगे आप कंटिन्यू लगातार फॉरवर्ड डायरेक्शन में बढ़ते हुए चलेंगे, लगातार काउंटिंग करेंगे और काउंटिंग के दौरान जो भी लेटर आपको सेम प्लेस पर दिखाई देता है वो आपके लिए क्या बनाएगा, पेयर बनाएगा। ठीक है, आधार इंस्टीट्यूट हमसे जुड़े हुए हैं, आपका हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत आभार sir. Best teacher south Haryana sir, ये आपका बड़प्पन है जो आप हमें इतनी, इतना मान सम्मान दे रहे हैं। बाकी हम अपनी मेहनत करते हैं, बस जुझारूपन आपके सहयोग से बना रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। हरीश नेहरा, गुड इवनिंग गुरुजी, नमस्कार, वेरी गुड इवनिंग।
आरिफ खान नमस्ते सर, सभी को नमस्कार। हमसे जो जुड़े हुए हैं उन सभी व्यूअर्स को मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं इस प्लेटफॉर्म पर। तो चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। ए से हम काउंटिंग स्टार्ट करेंगे। ए, ए के बाद क्या आएगा? बी। तो अब आपसे अगर मैं पूछूं कि क्या ए और बी के बीच इंग्लिश Alphabet में कोई लेटर आता है? नहीं। इसका मतलब ए बी अपने आप में एक क्या है? पेयर है, जोड़ा है। इसी प्रकार से ए के बाद हम अगर कंटिन्यू चलते हैं तो ए बी सी, सी तक हम पहुंचते हैं तो ए और सी का भी अपने आप में एक पेयर होगा। अब आप कहेंगे कि सर पेयर क्यों होगा? क्योंकि ए और सी के बीच में इंग्लिश Alphabet में अगर हम काउंटिंग करते हैं तो सिंगल लेटर होना चाहिए और सिंगल ही है। इसका मतलब ए सी भी अपने आप में एक पेयर है। इसके बाद अगर मैं आपसे पूछूं तो काउंटिंग करेंगे ए बी सी और डी, तो ए के बाद डी का जो प्लेस है वो भी सेम ही है यहां। इसका मतलब हो गया कि ए और डी भी अपने आप में क्या है, एक जोड़ा है। तो यहां पर अब आप देखिए थ्री पेयर्स तो आपके ये हो गए। इसके अलावा अभी हमने काउंटिंग किससे की थी? ए से स्टार्ट किया था। अब हम काउंटिंग स्टार्ट करेंगे बच्चे किससे? बी से। तो बी से हम स्टार्ट करते हैं। देखिए बी इधर तो बनेगा नहीं क्योंकि इस साइड में स्मॉल लेटर है और इस साइड में क्या है, ग्रेटर वैल्यू है या बड़े लेटर है, बाद वाले हैं। तो बी, बी से हम स्टार्ट करेंगे आगे तो सी। तो देखिए बी सी का अपने आप में एक जोड़ा है। उसके बाद हम आगे देखते हैं तो बी सी डी काउंटिंग के दौरान डी भी तो अपने प्लेस पर ही मौजूद है, इसका मतलब बी डी का भी अपने आप में एक जोड़ा है, पेयर है। इसके बाद हम लास्ट चेक करेंगे सी से, तो सी से लेफ्ट साइड में तो कोई बनेगा नहीं क्योंकि सी से बाद का कोई भी अक्षर इधर नहीं है, लेकिन राइट साइड में देखें तो सी और डी, तो सी डी का भी अपने आप में एक जोड़ा है। तो देखिए ध्यान से, थ्री पेयर्स तो ये हो गए और थ्री ये, टोटल कितने पेयर बने? सिक्स पेयर बने जब हमने कंटिन्यू फोर लेटर्स के बारे में बात की। तो आपको ध्यान क्या रखना है? आपको ध्यान ये रखना है कि कभी भी अगर फोर लेटर्स हमें कंटिन्यू गिवन है, लगातार दिए गए हैं, तो उनमें टोटल नंबर ऑफ पेयर्स कितने होंगे? हमेशा सिक्स होंगे। ठीक है, तो यहां पर हमारा जो क्वेश्चन है इसको हम इसी पैटर्न के अकॉर्डिंग बना लेते हैं और मैं समझा देता हूं आपको। देखिए ध्यान से, हम काउंटिंग करेंगे बच्चे यहां पर सी से, तो सी से हम स्टार्ट करेंगे। मुकेश कुमार गुज्जर का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, राम राम आपको। देखिए सी से हम स्टार्ट करेंगे, C D E F G H I J K, कोई भी लेटर सेम प्लेस पर नहीं मिला, इसका मतलब हुआ सी से कोई पेयर नहीं बन रहा। हम स्टार्ट करते हैं ई से, लेफ्ट साइड में भी चेक करना है और राइट साइड में भी। तो ई एफ इधर तो नहीं बना, लेकिन राइट साइड में अगर हम चलते हैं तो देखो E F G H I, E F G H I, तो ई से काउंटिंग करने के बाद और आई जो है आई जो है वो सेम प्लेस पर आ रहा है, इसका मतलब क्या हो गया, अब हाँ आई जो है वो सेम प्लेस पर मिल रहा है, E F G H I, तो ई आई अपने आप में क्या हो गया, एक पेयर हो गया, जोड़ा हो गया। इसके बाद जे के एल, एल यहां पर होता तो पेयर बन जाता, एल यहां नहीं है, एल पहले है, तो अब आपको काइंडनेस या दयालुता दिखाने की जरूरत नहीं है। कभी ये कह दो कि सर एक का ही तो गैप है बना दो, तो ऐसे तो पता नहीं आप कितने जोड़े बना दें, है ना। आप सोच रहे हैं मैं किस बारे में बात कर रहा हूं। तो यहां पर ई से एल का पेयर तब बनता जब यहां होता, तो ई आई का पेयर तो बन गया। उसके बाद हम काउंटिंग करेंगे आर से। अब देखिए आर से ग्रेटर वैल्यू, आर के बाद का कोई भी अक्षर इधर नहीं है, तो हम इधर तो पेयर बनाएंगे नहीं, इधर तो बनेगा भी नहीं, चेक भी क्यों करना है, आर एस टी है ही नहीं, ठीक है। हम काउंटिंग करेंगे राइट साइड में, R S T U V W X, यहां एक्स होता तो बन जाता, फिलहाल नहीं बनेगा। तो अब हम काउंटिंग करेंगे टी से। अब टी से तो इधर तो कोई वैल्यू है नहीं, देखिए टी यू कोई है नहीं है, तो राइट साइड में हम काउंट करते हैं T U V W X Y. तो अब आप ध्यान से देखो, टी वाई का अपने आप में एक पेयर है, T U V W X Y. अभी हम थोड़ा सा आराम से करेंगे, फिर आने वाले जो क्वेश्चन हैं उनमें हम थोड़ा स्पीडली करेंगे। इसके बाद हम एस से काउंटिंग करते हैं, तो देखिए लेफ्ट साइड में तो डायरेक्ट ही बन रहा है एस टी। एस और टी के बीच इंग्लिश अल्फाबेट में कोई लेटर नहीं होता और नहीं है, तो ये पेयर बनेगा। इसके बाद हम राइट साइड में भी चेक कर लेते हैं, S T U V W नहीं बनेगा। आई से स्टार्ट करके देख लेते हैं, आई जे के एल एम एन नहीं बनेगा, आई जे के एल नहीं बनेगा। एन से काउंटिंग करते हैं बच्चे एक बार, <coughs> एन ओ पी क्यू आर, तो देखिए एन आर। अब आप में से कोई कहेगा कि सर इसको आर एन लिखें या एन आर, जिस भी लेटर से हम काउंटिंग स्टार्ट करें ना, उस लेटर को आप पहले देख लीजिएगा। तो N O P Q R, N R का पेयर बन गया। इसके बाद इसके आगे तो कोई बनेगा ही नहीं, एल से काउंटिंग करते हैं, एन का इधर भी कोई नहीं बनेगा, एन एम एन के बाद ओ पी नहीं बनेगा। एल से देखो, L M N O P Q R S नहीं बना। वाई से देख लो एक बार, वाई जेड, अगर काउंटिंग करें A B C D E F G तब भी नहीं बन रहा, और अगर ऐसा बनता तो हम उस पेयर को काउंट भी कर सकते थे। टोटल नंबर ऑफ पेयर्स कितने बनेंगे, टोटल नंबर ऑफ पेयर्स इसमें कितने बनेंगे, फोर। देखिए इसको मैं एक बार थोड़ा सा आपको रिवाइज करा देता हूं, चेक करा देता हूं, ध्यान से देखिए, आप कमेंट करके भी बताएंगे। एक पेयर बना E F G H I, E I का पेयर बन गया। एक टी वाई का बता देता हूं, देखिए T U V W X Y, एक पेयर बना एस और टी का, तो यहां पर एस टी कंटिन्यू है। एक पेयर बनेगा एन आर का, N O P Q R, तो टोटल नंबर ऑफ पेयर्स कितने होंगे, चार, फोर पेयर्स इसमें होंगे। और इसमें अगर बात की जाए इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग तो इसमें आपका मतलब इनमें से कोई नहीं है ना। पेयर की बात अगर हम करें तो पेयर की बात तो इसका आंसर क्या होगा, फोर पेयर्स होंगे, ठीक है। लेकिन यहां पर हम इस क्वेश्चन का आंसर क्या देंगे, इसका आंसर देंगे इनमें से कोई नहीं, ए ऑप्शन, क्योंकि ऑप्शन में अपने को दिया ही नहीं है जो चार पेयर बने, इनमें से अगर कहीं पर भी फोर होता तो वही अपना क्या हो जाता, आंसर हो जाता। Mukesh Kumar Gujjar, best teacher south Haryana, thank you Mukesh ji, आपका बहुत बहुत धन्यवाद ये कॉम्प्लीमेंट देने के लिए। बाकी हम इतने बेस्ट हैं नहीं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और आप बताएंगे उस क्वेश्चन के लिए। ये रहा आपकी स्क्रीन पर, एक बार इसका आंसर बताइएगा आप। शाबाश, लिख भी देता हूं मैं। क्रॉनिकल वर्ड है, इसमें हमें टोटल नंबर ऑफ पेयर बताने हैं। शाबाश, कमेंट करके बताइए आप। Harsha Rohila, good evening sir, very good evening Harsha ji. Mukesh Kumar, ठीक है जी। भोलेनाथ, जय श्री सर जी, क्या हाल है? बहुत बढ़िया, आपकी कृपा बनी हुई है, आपका जो सहयोग है, आपका साथ है वो बना रहे। अगर आप में से वीडियो लाइव देख रहे हैं तो आप सभी से गुजारिश है, मेरी हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस कंटेंट का फायदा उठा सकें, हेल्प ले सकें। Himanshu Yadav, nice Guruji, thank you Himanshu. चलिए अब देखो, इसमें हम चेक करते हैं टोटल नंबर ऑफ पेयर्स कितने होंगे, तो काउंटिंग करते हैं एक बार। सी से हम स्टार्ट करेंगे। सी, जैसा कि मैंने आपको बताया, C D E F G H I J K नहीं बन रहा। एच से काउंटिंग करेंगे। अब ये भी देख लेना क्वेश्चन क्या है, सेम अक्षर युगम ही पूछे हैं, प्रत्येक के बीच उतने ही अक्षर लुप्त हैं या उतने ही अक्षर गायब हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में उनके बीच होते हैं। इस क्वेश्चन को शॉर्ट में पूछे तो डायरेक्ट ये पूछा जा सकता है कि गिवन वर्ड का दिए गए शब्दों में अक्षर युग्म कितने हैं या पेयर्स कितने हैं, डायरेक्ट भी ऐसे पूछ सकता है, तब भी आपको ऐसे ही करना है। सी से आपका कोई पेयर नहीं बन रहा, क्या देख लीजिए, C D E F G H I J K नहीं बना। एच से चेक करेंगे, लेफ्ट साइड में कोई पेयर नहीं बन रहा, राइट साइड में चेक करेंगे H I J K L M N O नहीं बन रहा। आर से स्टार्ट करेंगे, आर से लेफ्ट साइड में चेक ही नहीं करेंगे क्योंकि लेफ्ट साइड में आर से ग्रेटर कोई वैल्यू नहीं है, कोइंसिडेंसली राइट साइड में भी नहीं है, तो आर से कोई पेयर नहीं बनेगा, चेक करने की कोई जरूरत नहीं है। अब हम ओ से स्टार्ट करेंगे, ओ पी क्यू आर इधर नहीं बनेगा, O P Q R S T नहीं बनेगा, एन से बनेगा। देखिए एन ओ, एक पेयर किसका बन गया? एन ओ का पेयर परफेक्ट बनेगा। एन और ओ के बीच इंग्लिश अल्फाबेट में कोई लेटर नहीं होता और यहां पर भी नहीं है, तो एन ओ का पेयर परफेक्ट बनेगा। इसके बाद N O P Q R इधर और नहीं बनेगा, इस साइड में एन से बड़ा कोई लेटर है ही नहीं तो इधर भी नहीं बनेगा। राइट साइड में आई से चेक करते हैं अब हम, आई जे के एल एम एन नहीं बनेगा, आई जे के एल, एल यहां होता तो बन जाता, एक भी अक्षर पीछे या आगे रहता है तो पेयर नहीं बनता है। तो अब इसका आंसर हम सी से भी एक बार चेक करके देखते हैं बनता है या नहीं। C D E F G H, तो सी एच का देखो परफेक्ट पेयर बन रहा है, C D E F G H, C H का पेयर बन रहा है। इसके बाद C D E, right side में भी सी ई का पेयर बनेगा, सी और ई का प्लेस सेम वही है जो हमें दिखना चाहिए। इसके बाद हम एल से चेक करेंगे तो देखिए L M N O P Q R, यहां आर होता तो बन सकता था, फिलहाल नहीं बनेगा एल से। और अब हम फाइनली चेक करते हैं लास्ट के लेटर ई से, तो देखिए E F G H I J K L M नहीं बना। टोटल नंबर ऑफ पेयर्स आपसे पूछे जाएं तो कितने बनेंगे इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, इसमें आपके पेयर बनेंगे टोटल थ्री, जो कि आपका ऑप्शन है फोर्थ। I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, कमेंट जरूर कीजिएगा, बताइएगा आपको कैसा लग रहा है ये सेशन। और ये प्रैक्टिस सेशन है आपका एक प्रकार का, आप देख पा रहे होंगे मैं सारे के सारे वही क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं जो प्रीवियस एग्जाम्स में आए हुए हैं, और यही क्वेश्चंस मोस्टली एग्जाम्स में रिपीट भी होते हैं। जो क्वेश्चन लिखे जा रहे हैं ये रिपीटेड क्वेश्चंस भी हैं। आप देखिए 2016 में, 2019 में आया हुआ है और HSSC के एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आ चुका है। एप्पल में टोटल नंबर ऑफ पेयर्स आपसे पूछे गए हैं, ए से स्टार्ट करेंगे, बी सी डी ई, तो ए ई का पेयर तो परफेक्ट बन गया, ए ई का पेयर तो एक तो परफेक्ट बन गया। इसके अलावा पी से देखिए लेफ्ट साइड में कोई ग्रेटर वैल्यू नहीं है, राइट साइड में भी कोई ग्रेटर वैल्यू नहीं है, तो पी से कोई पेयर नहीं बनेगा। एल से ग्रेटर वैल्यू इधर है, एल एम एन ओ नहीं बनेगा। ई से चेक कर लीजिए एक बार, एल से भी नहीं बन रहा, E F G H I नहीं बना। टोटल नंबर ऑफ पेयर कितने होंगे? वन, जो कि ऑप्शन है आपका फर्स्ट। सत्यवान यादव, राम राम सर जी, न-, नमस्कार सत्यवान जी, राम राम, आपका स्वागत है चैनल पर हमसे जुड़ने के लिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, कमेंट करके बताइए एक बार इसका आंसर क्या होगा। देखिए ये क्वेश्चन आपका SSC सीजीएल 2016 में आया, HSSC 2019 में आया। मोस्टली जो सीजीएल के एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस है ना, वही क्वेश्चंस HSSC के एग्जाम में रिपीट होते हैं। क्वेश्चन बैंक जो है HSSC SSC का क्वेश्चन बैंक ही यूज करती है, इसलिए आपके लिए जो वीडियो है, जो मैं आपके लिए कंटेंट लेकर आ रहा हूं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। इनको इग्नोर मत कीजिएगा, कंप्लीट वीडियो को देखिएगा और चेक कीजिएगा अपना स्कोर। चलिए आपके सामने जो क्वेश्चन है, इसमें भी आपको क्या बताने हैं, वही पेयर्स बताने हैं। आइडियल, आइडियल वर्ड है। चेक करेंगे आई से, आई जे के एल, एल यहां होता तो बनता, फिलहाल आई से कोई पेयर नहीं बन रहा। डी से स्टार्ट करेंगे तो डी लेफ्ट से तो बनेगा नहीं, लेकिन राइट साइड में डी ई का परफेक्ट पेयर बन रहा है। देखिए डी ई एफ जी आगे नहीं बन रहा। ई से पेयर हम चेक करें तो लेफ्ट में ई से ग्रेटर वैल्यू है ही नहीं, ई एफ जी इधर भी नहीं है। ए बी सी डी, यहां डी होता तो पेयर बनता, फिलहाल यहां भी नहीं बनेगा। और हम चेक करेंगे फाइनली एल से, और एल से ग्रेटर वैल्यू इधर कहीं नहीं है, तो इसमें भी आपका जो टोटल पेयर बनेगा वो क्या होगा, एक सिंगल वन पेयर बनेगा, और जो कि ऑप्शन आपका सेकंड है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन क्या हो जाएगा, सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव ये रहा आपकी स्क्रीन पर, आप बताइए इसका आंसर क्या होगा। शाबाश। क्वेश्चन है हम्बल। इस वर्ड में आपको कितने पेयर दिखाई दे रहे हैं? अब थोड़ा सा प्रैक्टिस में आप आ चुके होंगे, मैं, अ, आपको थोड़ा सा फास्टली रैपिडली कराने की कोशिश भी कर रहा हूं, आप देख पा रहे होंगे। देखिए एच से हम स्टार्ट करेंगे, H I J K L, H L का पेयर बनेगा, देखिए मेरे साथ साथ ही। इसके बाद यू से हम काउंटिंग करेंगे ही नहीं, क्यों? क्योंकि यू से बड़ा कहीं भी नहीं है। एम से काउंटिंग करेंगे तो लेफ्ट में चेक करेंगे, एम एन ओ नहीं बनेगा, राइट में एम एन ओ कोई बड़ा है ही नहीं, एम से छोड़िए। बी से स्टार्ट करेंगे, बी सी डी ई नहीं बनेगा, बी सी डी नहीं बनेगा, एल से L M N O P नहीं बनेगा। ई से काउंटिंग करें तो देखिए E F G H I J नहीं बनेगा, तो टोटल नंबर ऑफ पेयर्स यहां भी कितने बने, एक, और ऑप्शन है आपका डी, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी सीरीज का जो है वो ये रहा, बनाइए इसका आंसर, बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का वर्ड है carat, carat word. RRB NTPC के एग्जाम में आया हुआ है, हो सकता है HSSC CET के एग्जाम में भी आपके ये क्वेश्चन देखने को मिल जाए। तो देखिए इसमें कैरेट का आपको ये पूछा है कि इसमें टोटल नंबर ऑफ पेयर्स कितने हैं। देखिए चेक करते हैं, C D E F G H नहीं बनेगा। ए से ए से ग्रेटर वैल्यू इधर तो है ही नहीं, ए बी है ही नहीं, मतलब सिंपल दिख रहा है, A B C D E नहीं बनेगा। आर से लेफ्ट में तो बनेगा ही नहीं, राइट साइड में देख लेते हैं, आर एस टी यू नहीं बनेगा। यहां से चेक करते हैं, आर से ग्रेटर वैल्यू नहीं है इधर, तो राइट में देखते हैं, R S T, R T का एक परफेक्ट पेयर बन गया है। इसके अलावा ओ से हम काउंटिंग स्टार्ट करते हैं तो O P Q R S नहीं बना, ओ पी नहीं बना, T U V W X Y नहीं बना। तो टोटल नंबर ऑफ पेयर्स यहां भी कितने हैं, वन, जो कि ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्या आंसर होगा आपका? ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका आंसर भी बिल्कुल ठीक आया होगा, आई होप सो। इसमें देखिए एसबीआई BANK पीओ के एग्जाम में आया है 2017 में, और क्वेश्चन में आपको वही पूछा गया है, हॉरिजन वर्ड में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच यहां उतने ही अक्षर मौजूद हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में उनके बीच होते हैं। तो देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप बनाएं और कमेंट करके आंसर बताइए। ये जरूर बताएं आपको सेशन कैसा लग रहा है। मुकेश कुमार जी ने तो अपना रिव्यू दे भी दिया है, फीडबैक दिया है हमें, और उनके अकॉर्डिंग बहुत ही बेहतरीन क्लास है, नाइस क्लास सर जी। मुकेश जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, ऐसा ही बने रहिए हमारे साथ। और देखिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। एच से स्टार्ट करते हैं। देखिए H I J K L M N, तो एच एन का पेयर परफेक्ट है। इसके बाद हम ओ से स्टार्ट करेंगे, ओ से इधर तो बनेगा नहीं, ओ से ग्रेटर वैल्यू है ही नहीं, राइट में देखेंगे O P Q R S T नहीं बना, आर से देखेंगे लेफ्ट साइड में नहीं बनेगा, आर से ग्रेटर वैल्यू है ही नहीं, बड़ा कोई अक्षर है ही नहीं। R S T U V नहीं बनेगा। आई से स्टार्ट करते हैं, आई जे के एल नहीं बनेगा, आई जे के एल नहीं बनेगा। जेड से Z A B C D नहीं बनेगा, जेड से बड़ा इधर भी नहीं है। ओ से स्टार्ट करके देख लेते हैं बच्चे, ओ पी क्यू आर, तो देखिए ओ आर का परफेक्ट पेयर है, ओ पी क्यू आर। इसके बाद देखिए एन ओ, एन ओ का भी परफेक्ट पेयर है, एन ओ। इसके बाद देखिए N O P Q R, N R का भी परफेक्ट पेयर है। इसका मतलब टोटल नंबर ऑफ पेयर्स कितने हो जाएंगे इस क्वेश्चन में, आप देख पा रहे होंगे फोर पेयर्स हो जाएंगे, तीन से अधिक, यानी कि ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, तीन से अधिक, मोर देन थ्री। चलिए शाबाश, बहुत बढ़िया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। आप लोगों का ये जो Alphabet का टॉपिक है, इसमें मैंने आपको पहले भी जो प्रीवियस क्वेश्चन है वो करवाए हैं, और हमारे ये जो आज की सीरीज है इसमें मोस्टली आपके जो क्वेश्चंस हैं वो किस पर बेस्ड है, पेयर मेकिंग पर। तो मैं ये चाहता हूं कि आपकी प्रैक्टिस भी मेरे साथ साथ ऐसी हो जाए कि आपके आने वाले किसी भी एग्जाम में अगर इस टॉपिक से कोई क्वेश्चन आता है और वो भी पेयर मेकिंग से, जो आज के सेशन में मैं करा रहा हूं, तो वो कभी गलत नहीं होना चाहिए। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट।
कंचन वर्ड है, कंचन वर्ड में आपको क्या पूछे हैं? पेयर पूछे हैं। कंचन शब्द में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच यहाँ उतने ही अक्षर मौजूद हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में उनके बीच होते हैं। चलिए काउंट कर लेते हैं। के L M N O P Q नहीं बनेगा। ए से स्टार्ट करते हैं तो लेफ्ट में तो बनेगा नहीं, राइट में चेक करते हैं। ए बी सी, तो देखिए एक पेयर बनेगा आपका ए सी। इसके बाद सी के बाद डी ई एफ नहीं बनेगा। एन से काउंटिंग करेंगे लेफ्ट में नहीं बनेगा क्योंकि एन से बड़ा कोई लेटर है ही नहीं, और राइट साइड में भी नहीं बनेगा क्योंकि राइट साइड में भी एन से बाद का कोई भी अक्षर नहीं है। Shashi Bala, good evening sir, very good evening Shashi Bala ji. अब देखिए सी से हम स्टार्ट करेंगे, सी डी ई एफ नहीं बनेगा, सी डी ई एफ नहीं बनेगा। यहां पर भी एच से काउंटिंग करेंगे तो एच आई जे के एल नहीं बना, के यहां होता तो बन जाता, फिलहाल नहीं बनेगा। एच आई जे नहीं बनेगा। ए से स्टार्ट करके देखते हैं, ए बी सी, तो देखो ए सी का एक पेयर और बन गया, ए बी सी। अब अलग अलग है ये दोनों, ये ए सी का पेयर ये था और ये ए सी का पेयर ये वाला है, एक तो ये वाला था, अब ये वाला है। ए के बाद सी का डी ई एफ जी आगे नहीं बन रहा, एन से और चेक कर लेते हैं, N O P Q R S T नहीं बनेगा, तो टोटल नंबर ऑफ पेयर्स यहां कितने हैं, टू, जो कि आपका ऑप्शन है सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। आई होप आपको ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा और आप सभी का आंसर सही रहा होगा। चलिए बहुत बढ़िया, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, बताइए शाबाश इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, महिपाल गुज्जर राम राम, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में, जो भी ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप है, और जो हमसे लाइव क्लास के बाद भी जुड़ते हैं तो उनसे भी मेरी एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, सेशन को आपके लिए हेल्पफुल जरूर रहेगी। और अपने जो साथी हैं, जो प्रिपरेशन करने वाले हैं, यार दोस्त हैं, उनके पास जरूर आप सेंड कीजिएगा, शेयर कीजिएगा फेसबुक व्हाट्सएप के माध्यम से। ये आपसे गुजारिश है मेरी। देखिए क्वेश्चन आईबीपीएस BANK पीओ 2016 में आया हुआ है और क्वेश्चन क्या है, पैराडाइज, पैराडाइज वर्ड है। पैराडाइज वर्ड में आपको क्या बताना है, अक्षर युग्म बताना है। काउंटिंग करते हैं, पी क्यू आर, देखिए एक तो पी आर का पेयर बन जाएगा, P Q R, R same place पर है, आर के बाद एस टी यू, बस आगे काउंट करने की जरूरत ही नहीं है, इससे बड़ा तो कोई लेटर है ही नहीं। योगेश चौहान जी, नाइस गुरुजी, योगेश चौहान सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए।
अब यहां पर ए से हम स्टार्ट करते हैं, तो देखिए A B C D, A D अपने आप में एक पेयर क्रिएट कर रहा है, तो ए डी का पेयर बन गया। इसके बाद देखिए डी के बाद ई एफ जी, आगे नहीं बनेगा, आर से चेक करके देख लेते हैं। लेफ्ट साइड में चेक करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि आर से बड़ा अक्षर कोई है ही नहीं लेफ्ट साइड में। राइट में चेक करते हैं तो R S T U V, छोड़ो एस से बड़ा है ही नहीं, तो ए से चेक करते हैं, ए बी सी डी नहीं बनेगा, A B C D E बन गया, तो ए ई का भी परफेक्ट पेयर है। अब यहां पर हम काउंटिंग करेंगे डी से, D E F G H नहीं बनेगा, डी ई एफ जी नहीं बनेगा। आई से भी चेक कर लेते हैं, आई जे के एल एम एन नहीं बनेगा, आई जे के नहीं बनेगा। ऐसे देखिए एस से बड़ा कोई लेटर ही नहीं है तो काउंट करने की जरूरत ही नहीं है। ई से एक बार चेक करते हैं और हमारे क्वेश्चन का फाइनल आंसर आ जाएगा। E F G H I J K L नहीं बनेगा, तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ पेयर्स यहां भी कितने बनेंगे, थ्री, जो कि ऑप्शन है आपका सी। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। I hope आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसी के साथ बढ़ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर टेन। कमेंट करके बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा, कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। मैं वेट करता हूं आपके कमेंट का। शाबाश, बहुत बढ़िया। देखिए स्टैटिक वर्ड गिवन है, इसमें आपको पेयर देखने हैं, वही सेम पैटर्न अपना रहेगा। ऐसे काउंटिंग स्टार्ट करते हैं, देखिए आप भी कमेंट करके बता दीजिए कितने बनेंगे। वेरी गुड, ये शशि बाला का आंसर बिल्कुल ठीक था इससे पहले वाले क्वेश्चन का, बहुत बढ़िया, शाबाश, वेरी गुड। अब हम देखते हैं एस से, एस टी, तो देखिए पहला पेयर तो एस टी का ही बन जाएगा, कंटिन्यू है, कोई इनके बीच में लेटर नहीं आता, इसका मतलब बिल्कुल परफेक्ट पेयर है। एस टी यू वी, अब काउंट करने का कोई फायदा नहीं है, आपको पता है कि टी से ग्रेटर वैल्यू तो कहीं भी नहीं है। टी से हम काउंट ही नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि टी से ग्रेटर वैल्यू या टी से बाद के अक्षर कहीं नहीं है। T U V W X Y Z क्या ही मतलब बनता है। ए से काउंटिंग करेंगे तो लेफ्ट साइड में देखिए ए बी सी नहीं है, A B C D E F G नहीं बन रहा। टी से काउंट करेंगे तो टी से ग्रेटर वैल्यू ना इधर है ना इधर है, इसलिए किसी भी साइड काउंट नहीं करेंगे। आई से चेक करते हैं, आई जे के एल एम नहीं बन रहा, आई जे के एल एम नहीं बन रहा यहां पर भी। एस से काउंटिंग करते हैं तो देखिए एस टी, यहां टी होता तो बन जाता, फिलहाल नहीं बनेगा। यू वी डब्ल्यू नहीं बनेगा, राइट साइड में एस टी का बनेगा।
ये वाला एस टी का पेयर अलग है, ये वाला एस टी का पेयर अलग है, इसलिए ये मत कह देना कि सर एक ही पेयर है, सिंगल है, नहीं, अलग अलग है। एस टी, इसके बाद अगर हम बात करें तो लेफ्ट साइड में कोई पेयर नहीं बनेगा, राइट साइड में देखते हैं, टी से देखते हैं अब लेफ्ट में, टी यू, टी से बड़ा कोई है ही नहीं, छोड़ दीजिए, राइट साइड में भी नहीं है। आई से चेक करते हैं, आई जे के एल एम एन ओ पी नहीं बनेगा, आई जे के नहीं बनेगा, इधर भी सी से चेक करते हैं, finally C D E F G H I J K नहीं बनेगा, इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आएगा तो दो पेयर बनेंगे और दो पेयर आपको कौन सा ऑप्शन बता रहा है बताइए। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर सेकंड। ठीक है, चलिए इसी के साथ बढ़ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आई होप आपका ठीक रहा होगा ये क्वेश्चन। अगर आप ये सेशन कंटिन्यू देख रहे हैं तो अब तक तो बहुत सारे क्वेश्चन हो चुके हैं और आपका सभी का इसका आंसर भी क्या रहा होगा, सही रहा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 आपकी स्क्रीन पर ये रहा। मैं चाहता हूं कि आप एक बार कमेंट करके जरूर बताएं कि इसमें टोटल नंबर ऑफ पेयर्स कितने होंगे। Yogesh Chauhan 2, thank you sir, बहुत बढ़िया। साइंस के साथ साथ आप Reasoning में भी महारत हासिल किए हुए हैं, बहुत बढ़िया सर। ठीक है, चलिए इसमें बताइए, टेलीफोन वर्ड है, शब्द में कितने अक्षर युग्म है, पेयर है। चलो चेक कर लेते हैं, आप लोग भी साथ साथ बताइएगा। टी से हम स्टार्ट करते हैं, T U V W X Y Z A B नहीं बनेगा। ई से स्टार्ट करते हैं तो ई से लेफ्ट में तो बनेगा ही नहीं, ई एफ नहीं बन रहा। राइट साइड में चलते हैं, E F G H I J K L नहीं बनेगा। एल से चेक करते हैं, एल एम एन नहीं बनेगा, L M N O P Q R same place पर मिले तो ही पेयर बनता है, अदरवाइज नहीं बनता। ई से काउंटिंग करेंगे, ई एफ जी एच नहीं बना, E F G H I J नहीं बना। पी से काउंटिंग करते हैं, P Q R S T नहीं बनेगा, P Q R S T नहीं बनेगा। यहां पर भी एच से चेक करते हैं, H I J K L M नहीं बना, एच आई जे के नहीं बना। ओ से देखो, O P Q R S T U नहीं बना, ओ पी क्यू नहीं बना। एन से देखो, एन ओ का बन गया, N O P Q R S T नहीं बना। ई से काउंटिंग करते हैं, E F G H, E H का बनेगा। इसके अलावा और कौन सा पेयर आपका हो सकता है, एक बार चेक करके इसमें बता सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। तो इसमें E F G H I J K L M N नहीं बन रहा। हमारे पास कितने पेयर इसमें बन रहे हैं, 2 पेयर बन रहे हैं क्वेश्चन नंबर 11 में। एक बार आप कमेंट करके बताइए आपके अकॉर्डिंग क्या आंसर होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर जो 11 है इसका अकॉर्डिंग आपका आंसर क्या होना चाहिए, बताइए शाबाश।
चेक कर लीजिएगा, मैं आपको फिर बता देता हूं। T U V W X Y Z A B नहीं बनेगा। ई से चेक करें तो ई एफ इधर नहीं बने, E F G H I J K L नहीं बनेगा। एल से भी एल एम एन नहीं बनेगा, L M N O P Q R नहीं बनेगा। ई से भी देख लीजिए, E F G H, E F G H नहीं बनेगा। पी से चेक करें तो पी क्यू आर इधर भी नहीं है, पी क्यू आर इधर भी नहीं है। एच से चेक करेंगे तो एच आई जे के एल यहां होता तो बनता, अब नहीं बन रहा। एच आई जे के नहीं बनेगा। ओ से देखिए O P Q R S नहीं बनेगा। एन से चेक करें तो एन ओ का पेयर बन रहा है जो कि मैंने आपको बता दिया है, और ई एच का पेयर बन रहा है ई एफ जी एच। तो टोटल नंबर ऑफ पेयर्स कितने बन रहे हैं यहां पर? टू। शाबाश, बताइए, कमेंट का वेट कर रहा हूं मैं कि कोई कमेंट करे इस क्वेश्चन में। शाबाश, ऑप्शन नंबर कौन सा आएगा इसका राइट आंसर? किसी का भी कमेंट नहीं आया है। क्वेश्चन नंबर इलेवन का कमेंट करके बताइए कौन सा आंसर होगा। चेक कर लिया होगा ना आपने भी? शाबाश, बहुत बढ़िया। हिमांशु यादव ने कमेंट किया है टू, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलिए इसी के साथ बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। P Q R S T, Sachin Kumar कौन सा P Q R S T बता रहे हो? P Q R S T, हाँ पी टी, वेरी गुड, इसीलिए पूछ रहा हूं मैं, एक बच्चे ने बताया है पी क्यू आर एस टी, तो आंसर क्या होगा? इसका मतलब सही से सेशन को देख रहे हैं, केवल ये नहीं है कि कहीं और नजर बनी हुई है। बहुत बढ़िया, इसलिए मैं रुका हुआ था कि कोई बच्चा तो बताए इस क्वेश्चन का आंसर, है ना, कि वो इसमें जो हमने काउंट नहीं किया है, जो रह गया है वो बताए। एक बच्चे ने कमेंट किया है, इसका मतलब ये बच्चा ठीक से काम कर रहा है, कॉपी लेकर बैठा है, इसने काम किया, बहुत बढ़िया। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। बहुत बढ़िया, वेरी गुड बच्चे। चलिए शाबाश, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मैं वेट करता हूं कि आप कमेंट करें, क्या आंसर आएगा बताइए। खलनायक का सल्यूट सर, कौन है ये खलनायक? संजय दत्त है क्या? हम्म, या मूसा भाई? चलो जो भी है, धन्यवाद। शाबाश, बताइए। आईबीपीएस BANK पीओ के एग्जाम में आया हुआ है।
बताइए शाबाश, टोटल नंबर ऑफ पेयर्स कितने होंगे? खलनायक मंजीत जी का साला, मंजीत का साला खलनायक कब से हो गया? <laughs> चलो ठीक है, कोई बात नहीं। देखिए बताइए शाबाश, इसमें पी से स्टार्ट करेंगे, पी क्यू आर एस, तो पी एस का परफेक्ट पेयर बनेगा। बताइए शाबाश, मैं आप लोगों से कमेंट की भी एक्सपेक्टेशन करता हूं। P Q R S T U, अब टी से बड़ा है ही नहीं तो छोड़ दीजिए। आर एस इधर तो नहीं बनेगा, R S T U V W X Y Z छोड़ दीजिए। ई से काउंट करते हैं, E F G, E F G H I J K L M नहीं बनेगा। एस से काउंट करते हैं तो एस से इस साइड में तो कोई ग्रेटर वैल्यू है ही नहीं, बड़ा मान है ही नहीं। राइट साइड में चेक करें, एस टी यू वी, अब आगे छोड़ दीजिए, टी से बड़ा तो कहीं नहीं है। E F G H I नहीं बनेगा, E F G H I J K नहीं बनेगा। एन से काउंट करें, N O P Q R, तो एन आर का परफेक्ट पेयर बन रहा है। इसके अलावा आर के बाद आर से बड़ा है ही नहीं तो इधर तो बनेगा नहीं। राइट में देखते हैं, N O P Q R S नहीं बनेगा। टी से चेक करें, टी यू वी डब्ल्यू छोड़िए क्योंकि है ही नहीं इससे ग्रेटर वैल्यू। राइट साइड में टी से बड़ा कोई लेटर ही नहीं है, चेक ही नहीं करेंगे। एम से चेक करेंगे, M N O P Q R S T नहीं बनेगा, एम एन ओ पी नहीं बनेगा। ई से भी चेक कर लेते हैं, E F G H I J K L M नहीं बनेगा, ई एफ जी नहीं बनेगा। एन से चेक करते हैं, N O P Q R S T U V W नहीं बनेगा। टी से भी चेक करते हैं, T U V W X Y Z A B C D नहीं बनेगा। तो टोटल पेयर कितने बनने चाहिए? टू। अब एक बार कमेंट करके बताएंगे, हिमांशु यादव ने थ्री पेयर्स बनाए हैं, वेरी गुड हिमांशु। एक बार बताइए कि इसमें तीसरा पेयर बनेगा कौन सा, कमेंट करके बताइए शाबाश, कौन सा पेयर इसमें आपको तीसरा नजर आ रहा है? बहुत ही बढ़िया, बताइए। तीसरा पेयर हिमांशु ने बताया है, कोई नजर आ रहा है तो बताइए। हाँ, जो बच्चे एक्टिव हैं वो जरूर बता सकते हैं। सचिन कुमार फिर से कमेंट करके बताएंगे, क्या इसमें थ्री पेयर हैं या आगे बढ़ जाएं? अगर किसी ने फालतू भी बना दिया तो भी पता लग जाएगा कि कहां एरर कर रहे हैं, और अगर ये गलत है तो भी पता लग जाएगा, है ना। बीच बीच में चेक तो करना ही पड़ता है कितना ठीक से करते हैं क्या नहीं करते। चलिए, ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, दो ही पेयर हैं इसमें। वेरी गुड सचिन, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पर, बताइए इसमें टोटल नंबर ऑफ पेयर्स कितने हैं। पेयर में कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा आप।
शाबाश, बताइए। लेमन वर्ड है, इसमें कितने अक्षर युग्म हैं जितने की यहाँ पर अंग्रेजी वर्णमाला में उनके बीच मौजूद होते हैं, वही सेम चीज है। और यह भी पूछा है, ध्यान से देखो, ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं <coughs> जिनके बीच यहाँ पर उतने ही अक्षर मौजूद हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में उनके बीच होते हैं। बताएँ कि इन दो अक्षरों में से कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में पहले आता है, कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में पहले आता है, यह भी आपको बताना है। शाबाश, बहुत बढ़िया, बताइए, कमेंट करके बताइए। चलो मैं बता देता हूँ, L M N O, L O का पेयर बनेगा, ओ के बाद आगे नहीं बन रहा, ई से काउंटिंग करते हैं, ई एफ राइट में चेक करते हैं, लेफ्ट में तो बनेगा नहीं, ई एफ जी एच नहीं बनेगा, एम एन ओ नहीं बनेगा, एम एन ओ नहीं बनेगा, ओ पी क्यू इससे बड़ा है ही नहीं कोई, छोड़िए ना। राइट में एन ओ, एक एन ओ का पेयर बन रहा है, N O P Q R S आगे बनेगा नहीं। टोटल नंबर ऑफ पेयर्स पूछे जाएँ तो कितना होगा इसका आंसर? टू होगा। लेकिन हमसे ये पूछा है कि बताएँ इन दो अक्षरों में से, दो अक्षर युग्मों की बात कर रहा है, इन दो अक्षर युग्मों में से कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में पहले आता है। तो आप एक बात बताइए, हमारे पास टोटल लेटर्स कितने आ गए? थ्री आ गए, एल एन और ओ, इन तीन लेटर से ही तो पेयर बना है। आपसे पूछा जाए कि बताइए इनमें पहले स्थान पर कौन सा आता है, तो आप क्या कहेंगे? एल ही तो आएगा Alphabet में पहले। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D, four number. Clear है? I hope. Question में अगर पूछे जाते टोटल नंबर ऑफ पेयर्स तो कितने होंगे? टू होंगे, लेकिन पहले लेटर कौन सा आएगा तो वो कौन सा होगा? एल। चलिए इसी के साथ बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। ध्यान से एक बार पढ़िए। शब्द है कपल। कपल वर्ड में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच यहाँ उतने ही अक्षर मौजूद हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में इनके बीच होते हैं। बताएँ कि इनमें से कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में पहले आएगा। यदि कोई अक्षर युग्म इस शब्द में न हो तो आप अपना उत्तर एक्स दीजिएगा। अगर ऐसा कोई युग्म नहीं है तो आप अपना उत्तर क्या देंगे? एक्स देंगे। ठीक है, चलिए शाबाश, बताइए क्या चक्कर हो रहा है। हाँ बताइए शाबाश। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, कमेंट का वेट कर रहा हूँ मैं।
हाँ सचिन कुमार का बहुत बढ़िया, सचिन हिमांशु का बहुत बढ़िया। ये पिक्सी वर्ल्ड है, ये भी थंब दिखा रहे हैं लाइक वाला, वीडियो को लाइक कीजिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 बताइए इसमें क्या आएगा, चेक कर लेते हैं। C D E F G H नहीं बनेगा। ओ से चेक करें तो इधर तो बनेगा नहीं, O P Q R S नहीं बनेगा। यू से चेक करेंगे तो यू से तो बड़ा किसी भी साइड नहीं है, छोड़िए। पी से चेक करते हैं, पी क्यू आर एस नहीं बनेगा, पी क्यू आर एस नहीं बनेगा। L M N O, L O का पेयर बन रहा है। इसके बाद देखेंगे ई से, E F G H I J नहीं बना, तो टोटल पेयर्स कितने बने, एक। अगर पूछा जाए टोटल नंबर ऑफ पेयर्स कितने होंगे तो एक ही सिंगल पेयर इसमें बनेगा। लेकिन आपसे पूछा है कि वो पहले कौन सा आएगा, तो अभी मैंने बताया था इसमें दो ही तो लेटर हैं, इन दोनों में से पहले कौन आएगा, तो यानी कि ऑप्शन सेकंड इसका राइट आंसर हो जाएगा एल। एल पहले आएगा सर, ठीक है। हिमांशु यादव का अच्छा, उसने अच्छे से किया है, पहले वाला क्वेश्चन उसका अच्छे से क्लियर था। चलिए बहुत बढ़िया, इसी के साथ बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर, बताइए शाबाश। प्रोडक्टिव वर्ड के दूसरे, चौथे, सातवें और आठवें अक्षरों का अंग्रेजी का एक अर्थपूर्ण शब्द बन सकता है, तो उस शब्द के दाएँ से दूसरा अक्षर कौन सा होगा? यदि ऐसा एक से अधिक शब्द बन सकता है तो उत्तर एक्स दीजिएगा, यदि ऐसा कोई भी शब्द नहीं बन सकता है तो आपका उत्तर जेड दीजिएगा। शाबाश, बताइए क्वेश्चन नंबर 15, प्रोडक्टिव के दूसरे, चौथे, सातवें और आठवें अक्षरों से अंग्रेजी का एक अर्थपूर्ण शब्द बनाया जा सकता है या नहीं, ये बताइए। इसका लेटर देखिए, इसमें कौन सा दूसरा, दूसरा क्या आएगा आर, चौथा क्या आएगा डी, इसके अलावा सातवां, पांचवां, छठा और सातवां क्या आएगा टी, और इसके अलावा आठवां आई। क्या आएगा बताइए, क्या वर्ड बन सकता है, क्या ये वर्ड बन सकता है, क्या इस वर्ड को हम बना सकते हैं? बताइए, शाबाश, कमेंट करके बताइए। इन चारों अक्षरों का प्रयोग करके क्या हम कोई वर्ड बना सकते हैं? और अगर ऐसा वर्ड बन जाता है तो ये कह रहा है कि दाएँ से, उस अक्षर के दाएँ से दूसरा अक्षर कौन सा होगा? अगर ऐसा शब्द बनता है तो उसके दाएँ से कौन सा अक्षर होगा, बताइए शाबाश, कमेंट करके बताइए शाबाश। मैं वेट कर रहा हूँ आपके कमेंट का।
क्योंकि लेटर तो अपने पास कितने हैं, चार ही हैं। R T R D T I से क्या क्या मीनिंगफुल वर्ड बन सकता है, इससे अधिक बनते हैं तो बताइए। आर हिमांशु का सेकंड लेटर राइट साइड से। और बताइए, और कोई बच्चे भी कमेंट कीजिए, देखते हैं। दूसरे, चौथे, सातवें और आठवें अक्षरों का अंग्रेजी का एक अर्थपूर्ण शब्द बन सकता है, तो उस शब्द के दाएँ से दूसरा अक्षर क्या होगा ये बताना है। यदि ऐसा एक से अधिक शब्द बन जाता है तो आपका उत्तर क्या होगा, एक्स होगा। इससे ज्यादा बन जाए तो एक्स आपका आंसर होगा, और ऐसा एक भी शब्द नहीं बनता है तो आपका आंसर जेड होगा। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, क्वेश्चन नंबर 15 का। शाबाश, हिमांशु का आया है आर। वर्ड भी लिखिए साथ, क्या वर्ड बनेगा। हाँ ठीक है, ये आपको दिख ही रहा होगा टी आई आर डी, एक हम इसमें से ये वर्ड बना सकते हैं। हालाँकि इसमें टायर्ड वर्ड बनता तो ज्यादा बेटर होता, लेकिन उसकी स्पेलिंग कुछ और होती और हमें यूज करने पड़ते इसमें, लेकिन हमारे पास फिलहाल यही है तो यही एक वर्ड हम बना सकते हैं। अदरवाइज फिर इसका आंसर क्या आ जाएगा, जेड। अगर कोई वर्ड नहीं बनेगा तो क्या आ जाएगा, जेड। ये वैसे भी आपका जो क्वेश्चन है ये किसके ऊपर डिपेंडेंट करता है, ये आपकी वर्ड पावर डिक्शनरी पे डिपेंड होता है कि आपको वर्ड पावर कितनी है। ठीक है, योगेश चौहान गुरुजी आपकी डेली क्लास लगती है क्या? हाँ जी योगेश जी, डेली 8 बजे लाइव क्लास लगती है। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नहीं किया हुआ है तो, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, डेली आपको NOTIFICATION मिल जाएगी। एट, एट थर्टी के आसपास हो सकता है थोड़ा बहुत, बाकी मेरी कोशिश ये रहती है कि 8 बजे आपकी क्लास करवा दी जाए। देखिए मैं बता देता हूं आपको, आरबीआई असिस्टेंट के एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। ठीक है, इस क्वेश्चन में यहां पर हो सकता है कोई एरर हो, उन्होंने इसको एक वर्ड माना हुआ है, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता है कि ये कोई वर्ड होगा। तो इसके क्वेश्चन का जो राइट आंसर होना चाहिए वो अकॉर्डिंग टू मी क्या होना चाहिए, जेड होना चाहिए, लेकिन इन्होंने क्या माना था, आर माना था। अब आपको ध्यान रखना है इस चीज का, क्योंकि टायर्ड, टायर्ड तो बनता है word, T I R D तो कोई वर्ड नहीं बनता है, मीनिंगफुल नहीं है। आप इसको डिक्शनरी में भी चेक करके देख सकते हैं। इससे कोई और वर्ड बनता है तो वो भी आप बना के चेक कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, जेड, क्योंकि कोई ऐसा बन नहीं रहा। हालाँकि उन्होंने क्या माना है, आर माना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 16।
एक ही क्रम में दो अक्षरों के बीच, यहाँ उतने अक्षरों के बीच उतने ही अक्षर मौजूद हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं, पेयर ही है। दो अक्षरों में से अंग्रेजी वर्णमाला में पहले कौन सा आता है? सेम क्वेश्चन है जो मैंने कराया था अभी, शाबाश बताइए, आप लोग इसको नोट करके चेक करके देख सकते हैं। हाँ सचिन कुमार बिल्कुल मैंने बता दिया आपको, अभी बताया है मैंने कि उसमें आंसर आर माना गया था, वो किस तरीके से क्या माना था, हो सकता था उस क्वेश्चन में कहीं पर कोई एरर हो, कोई और वर्ड हो उसमें, क्योंकि टायर्ड वर्ड बन सकता है, तो टायर्ड वर्ड के लिए तो कोई एक लेटर की हमें और जरूरत थी, लेकिन उसमें नहीं था, तो अब उसके अकॉर्डिंग आंसर जेड ही बनेगा। अब देखिए इसमें हमें क्या पूछा है, वही सेम आपको पेयर देखने पहले पी क्यू आर एस, तो एक तो पी एस का बन जाएगा, एस के बाद आगे तो बनेगा नहीं, आर से चेक करेंगे तो आर का इधर नहीं बनेगा, राइट साइड में चलते हैं, आर एस टी यू छोड़ो नहीं बनेगा, ई से चेक करते हैं, ई एफ जी इधर नहीं बनेगा, राइट में चेक करते हैं, E F G H I J नहीं बनेगा, एस टी यू वी नहीं बनेगा, एस से ग्रेटर वैल्यू इधर भी नहीं है, छोड़िए, ई से चेक करते हैं, E F G H I नहीं बनेगा, ई एफ जी एच नहीं बनेगा, N O P Q R, N R का बन जाएगा N O P Q R, इसके बाद इधर नहीं बनेगा, C D E, C E का भी बन जाएगा, ई के बाद एफ जी एच नहीं बनेगा, ई से चेक करते हैं, E F G H I J K L नहीं बनेगा। टोटल नंबर ऑफ पेयर्स पूछे जाते हैं तो कितने बन जाते हैं, इसमें थ्री पेयर्स आपके बन जाते हैं, लेकिन हमसे पूछा क्या गया है कि इसमें अंग्रेजी वर्णमाला का कौन सा अक्षर पहले आता है, P S N R C E में सबसे पहले कौन सा लेटर आता है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि सी इनमें सबसे पहले स्थान पर आता है, तो क्या हो जाएगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर 16 क्लियर हो गया होगा। इसी के साथ बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हम हैं देश के रक्षक। धन्यवाद, धन्यवाद सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, है ना। आप जो दिल से कनेक्टिविटी दिखाते हैं और इस प्रकार का भाव दिखाते हैं कि शेयर कर दो सर क्लास, है ना, 50 प्लस लाइव कर दीजिए, जरूर आपके सहयोग से एक दिन हम 50 प्लस नहीं 500 को भी हम क्रॉस करेंगे। दिल्ली अगर क्लास अपनी चलती रही तो इसी प्रकार से आपका एफर्ट रहा, प्रयास रहा और सहयोग रहा तो हम क्रॉस कर जाएँगे जल्दी ही। Thank you very much. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर 17 रहा आपकी स्क्रीन पर, बताइए शाबाश। आरबीआई ग्रेड बी में आया हुआ है ये 2015 में, शाबाश बताइए 17 नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइए, मैं वेट कर रहा हूं आपका क्या होएगा। देखो क्वेश्चन क्या है, स्टोरीज वर्ड है, क्या कह रहा है? स्टोरीज के प्रत्येक स्वर को अंग्रेजी वर्णमाला श्रृंखला के अगले अक्षर से बदल दिया जाए। इसका मतलब हो गया ओ को हमें बदलना है, अगले अक्षर से बदल दिया जाए, ना कि अगले स्वर से। ओ को तो हमें बदलना है पी से, ई को हमें बदलना है एफ से, आई को हमें बदलना है जे से, यही है ना वोवल। तथा प्रत्येक व्यंजन को अंग्रेजी वर्णमाला की श्रृंखला के पहले अक्षर से बदल दिया जाए। तो आर एस जो है उसको किससे बदल देंगे हम? आर से। टी को हम एस से बदल देंगे, आर को हम क्यू से बदल देंगे और एस को भी हम आर से बदल देंगे। ये हमारे पास आ जाएगा एक प्रॉपर पैटर्न। अब क्या कह रहा है, तथा इस प्रकार बने शब्द के सभी वर्णों को बाएँ से दाएँ अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम के अनुसार व्यवस्थित किया जाए तो कौन सी नई व्यवस्था के बाएँ छोर से तीसरा, लेफ्ट साइड से थर्ड क्या होगा? तो इसमें आप, आप देखिए सबसे पहले प्लेस पर क्या आना चाहिए, जे, एफ आना चाहिए, एफ से एफ आएगा, उसके बाद एफ के बाद क्या आएगा, एफ, एफ के बाद जे, और जे के बाद क्या आएगा, पी क्यू आर एस। तो इसमें आएगा फिर P J F J P, आगे भी बता देता हूं, उसके बाद आएगा क्यू, फिर आर आर एस। देखिए थ्री प्लस थ्री सिक्स और सेवन लेटर है, सेवन ही यहां पर हो गए। हमें पूछा है लेफ्ट साइड से थर्ड प्लेस पर कौन सा लेटर होगा, व्यवस्था में बाईं छोर से तीसरा अक्षर क्या होगा, जो कि ऑप्शन आएगा आपका डी। बाएँ छोर से तीसरा अक्षर क्या होगा, तो आपका आंसर क्या आएगा, ठीक है। अगर पूछा जाता राइट साइड से पूछा जाता तो राइट साइड से पूछता तो आंसर क्या आता, आर। क्लियर है? आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। हाँ, सी पहले आता है, सचिन कुमार बिल्कुल बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। थर्ड पूछा था, इसमें हमें इनको सीक्वेंस को अरेंज करने के बाद और अरेंज करने के बाद एफ आएगा पहले पर, जे आएगा दूसरे पर, लेफ्ट साइड से तीसरे स्थान पर पी आएगा, राइट साइड से पूछा जाए तो तीसरे स्थान पर क्या आएगा, आर। राइट से पूछे तो आंसर क्या हो जाए, आर। लेफ्ट से पूछा इसलिए आंसर क्या होगा, पी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, इसी के साथ आगे बढ़ जाते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर 18 आपकी स्क्रीन पर, शाबाश बताइए। यदि फोटोग्राफ शब्द के फोटोग्राफ शब्द के पहले और छठे अक्षर को आपस में बदल कर बदल दिया जाए दूसरे और सातवें, तो देखो पहले और छठे की बात करें, पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा छठा, पहले और छठे को आपस में हम बदल देंगे तो इसका मतलब ये हो जाएगा, यहां कौन आ जाएगा, पी आ जाएगा और यहां जी आ जाएगा। दूसरे और सातवें अक्षर को बदल दिया जाए, इसका मतलब यहां आर आ जाएगा और यहां पर एच चला जाएगा। इसके बाद अक्षर को आपस में बदल दिया जाए और आगे भी परिवर्तन का यही क्रम जारी रहे तो इसका मतलब यहां ए आएगा और यहां पर ओ चला जाएगा, यहां पी आ जाएगा, यहां पर टी आ जाएगा, यहां एच आ जाएगा, यहां ओ आ जाएगा। तो हमारे पास सीक्वेंस जो है ऊपर आप देख पा रहे होंगे ये वाली सीक्वेंस बन जाएगी।
ये वाली। हमें क्या पूछा है, जारी रहे तो आपके दाईं ओर से गिनने पर कौन सा अक्षर होगा? दाईं ओर से गिनने पर कौन सा अक्षर होगा? कौन सा अक्षर होगा, क्या पूछना चाह रहा है? दाईं ओर से गिनने पर कौन सा अक्षर, दूसरा तीसरा, ऐसा कुछ पूछना पड़ेगा इसको, और ऐसा इसने पूछा नहीं है तो मैं इसमें आपको अपने आप ही पूछ लेता हूं, कौन सा अक्षर दाईं ओर से फोर्थ होगा? फोर्थ लेटर बता दीजिए। चलो, दाईं ओर से चौथा अक्षर कौन सा होगा? ये मिसिंग हो गया होगा, जो भी पूछे हम बता सकते हैं। इसमें दाईं ओर से चौथा अक्षर क्या होगा? ओ टी ओ एच, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? एच आपका राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा पूछता दाईं ओर से तो क्या आ जाता? ओ आ जाता, ठीक है। दूसरा पूछता तो कौन आ जाता? टी, और पांचवा पूछता तो पी, ठीक है। लेकिन इसको ऐसा करने की जरूरत नहीं थी। जब इसको प्लेस को हम चेंज कर रहे थे तो हमने देखा कि देखो थ्री और थ्री सिक्स और थ्री नाइन है, और सिक्स और पहले को बदल रहा है, इसका मतलब हो गया कि जो सबसे यहां पर कहां है, यहां से स्टार्ट कर दो, ये पहला होगा राइट साइड से, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा होगा, क्योंकि यहां से तो शुरुआत हो रही है ना, पी को इसके साथ बदल रहे हैं तो लास्ट में तो ये जाएगा, तो पहला ओ दूसरा टी। ये अगर आप थोड़ी प्रैक्टिस कर लेते हैं तो डायरेक्ट भी बता सकते थे, ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ती। चलिए, Kuldeep Sharma, good job sir ji, thank you Kuldeep ji. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं आज के सीरीज का, आज के सेशन का क्वेश्चन नंबर 19, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है ये। देखिए वर्ड गिवन है एक ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी वर्ड है, ऑर्डिनरी शब्द के प्रथम और पांचवें, द्वितीय और छठे, तृतीय और सातवें अक्षर को आपस में बदल दिया जाए। पहले और पांचवें को बदलना है तो देखो ये पहला है ओ और ये पांचवा है, इसको बदलना है। फिर क्या बोला है, दूसरे और छठे को, तो ये दूसरा है, ये छठा है, यहां ए आ जाएगा, यहां पर आर आ जाएगा। इसके बाद आगे भी इसी प्रकार से बदली करनी है तो यहां पर आर आ जाएगा, यहां पर डी आ जाएगा, यहां पर वाई आ जाएगा, यहां पर आई आ जाएगा। ये सीक्वेंस हो गया। परिवर्तन का क्रम यही होता है। तो परिवर्तन के बाद आफ्टर चेंजिंग राइट साइड से फिफ्थ लेटर, पांचवा अक्षर कौन सा होगा, तो राइट साइड से थ्री फोर फिफ्थ लेटर क्या आएगा, वाई, जो कि आपका ऑप्शन है बी। तो बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 19 का। इसी के साथ हम आगे बढ़ जाते हैं और आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, बताइए शाबाश। क्वेश्चन नंबर 20, शब्द है प्रैग्मेटिज्म।
के पहले और दूसरे अक्षर को आपस में बदल दिया जाए, इसी प्रकार तीसरे और चौथे, पांचवें और छठे, यानी कि इसको तो ऐसे बदल दो, क्रॉसिंग का मतलब ये हो गया आपस में ऐसे बदले जाएंगे, ऐसे बदल दिया जाए, तीसरे चौथे को, पांचवें और छठे को अक्षर को भी आपस में बदल दिया जाए और आगे भी परिवर्तन जारी रहे, तो आपके दाईं ओर से गिनने पर सातवां अक्षर क्या होगा? देखो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवां, छठा, सातवां, सातवां जी होना था लेकिन जी और ए तो बदल जाएंगे ना, तो यहां तो जी आ जाएगा और यहां ए, तो अब सातवां अक्षर क्या होगा राइट साइड से? ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन है फोर्थ। ठीक है, आई होप आपको ये सीरीज, ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा और आपने इस सेशन को एंजॉय किया होगा। जय भोलेनाथ। पार्टी भी नहीं दी सर, पैसा की माला पहन ली आपने। अरे वो तो, अ, बीके सर की तरफ से हमारा स्वागत कर दिया गया था, ऐसी कोई बात नहीं है, है ना, वो आप ले सकते हैं, आपका अधिकार है, है ना, उतना ही हम पर अधिकार है उतना ही पैसों पर है। ठीक है, पार्टी कभी भी ले, ले लीजिए, आपको कब मना किया है पार्टी के लिए। चलो ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में और कुछ बहुत IMPORTANT क्वेश्चंस के साथ। 20 क्वेश्चंस की सीरीज हम कल फिर लेकर आएंगे। 8 और 8:15 के करीब आपकी क्लास होगी, 8 या सवा आठ के करीब आपकी क्लास डेली होगी। तो तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, गुड नाइट। क्या कह रहे हो?